Welcome to unstoppable IAS Academy. उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी काफ़ी ज़बरदस्त, काफ़ी शानदार तरीके से चल रही होगी। इससे पहले जो पीडीएफ मैंने शेयर किया था वो डायरेक्ट धौलपुर हाउस से लिया गया पिक था, जो मैंने आपको सबसे पहले सबसे फास्ट unstoppable IAS Academy पर आपको देखने को मिला था result. And then finally official website पे भी result आ चुका है। जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में बोला हुआ था कि होली से पहले result आएगा, देन वैसा ही हुआ, होली से पहले यानी कि कल होली है, आज आपका result आ चुका है। कितने लर्नर्स पास हुए हैं, इन तमाम मुद्दे के ऊपर बात करने वाले हैं। तो आज का वीडियो काफ़ी ज़बरदस्त, काफ़ी धांसू तरीके से होने वाला है। साथ में डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में क्या-क्या बातें कही गई है, उसके रूल एंड रेगुलेशन के ऊपर भी बात करेंगे, ठीक है। And then finally now present, और यहाँ पे देखिए ये आपका result, ठीक है। पहले मैं थोड़ा सा result शो कर दूँ, ये आपका result रहा, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, ठीक है, आपके इंटरव्यू से रिलेटेड यहाँ पे कुछ पॉइंट्स है, तो इसके ऊपर हम बाद में आएंगे। सबसे पहले result देखते हैं कि आखिरकार कितने लर्नर्स का result आया है। तो पहले हम देख लेते हैं एक बार, यहाँ पे कुछ यूपीएससी ने मेंशन करा है या नहीं करा है, नंबर ऑफ लर्नर्स कितने हैं, तो ये मेंशन नहीं किया है। डायरेक्ट मैं नीचे आता हूँ, ठीक है। मूव ऑन करते हैं result के ऊपर, और result के ऊपर हम आ चुके हैं फाइनली। और यहाँ पे देखिए civil services examination, civil services main examination का है, और यहाँ पे रोल नंबर सिर्फ दिया गया है, नेम नहीं दिया गया है यहाँ पे, ठीक है। रोल नंबर आउट हुआ है। तो यहाँ से आप फाइनली, फाइनली result देख सकते हैं। Unstoppable IAS Academy का टेलीग्राम है, डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, जाइए ज्वाइन कीजिए एंड देन ये पीडीएफ डाउनलोड कीजिए और आप अपना ऑसम result देखिए। और आपका result क्या रहा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपका result क्या रहा है, ठीक है। Unstoppable IAS Academy की तरफ से आप क्या हेल्प चाहते हैं, हर एक मुद्दे पे आपको हेल्प किया जाएगा। And then best of luck everyone, result देखिए आप लोग। और ये रहा, मैं एक बार स्क्रॉल कर देता हूँ पूरे के पूरे पीडीएफ को, तो ये स्क्रॉल कर रहा हूँ, पेज नंबर फाइव पे मैं आ चुका हूँ। और यहाँ पे एवरीवन ये मेंशन नहीं किया गया है कितने नंबर्स ऑफ लर्नर्स को आ, पास किया गया है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मैं एक बार आप लोगों के लिए स्क्रॉल कर दे रहा हूँ, आप लोग देख लीजिए, ठीक है। पेज नंबर सेवन पे आ चुके हैं और पेज नंबर सेवन पे हमने आपको यहाँ तक दिखा दिया। और देन ये लास्ट पेज है, पेज नंबर सेवन लास्ट पेज है। और यहाँ पे सत्रह मार्च दो हज़ार बाईस दिया गया है और न्यू दिल्ली double one double zero six nine इसका पिन कोड दिया गया है, ठीक है। और ये आपका result है, ये आपका रोल नंबर है। उम्मीद है कि आप लोगों का result आ गया होगा। एंड जो, जो भी लर्नर्स अभी तैयारी कर रहे हैं या जो एग्ज़ाम अभी देने वाले हैं, तो उनको बस मैं यही कहूँगा कि अगले बार बस आपका मौका है, आपको तैयारी पे बहुत अच्छे से फोकस करना है। और जो भी हेल्प चाहिए होगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, आपको वो हेल्प मिलेगा। और साथ ही मैं ये नहीं कर रहा कि मैं अपने चैनल की बुराई नहीं कर रहा, लेकिन बस मैं ये बताना चाहता हूँ कि जितने भी अपडेट Unstoppable IAS Academy का आता है, एक दो परसेंट अगर छोड़ दिया जाए तो हर एक अपडेट सही ही साबित होता है। और फाइनली ये भी हो गया, ठीक है। तो ये रहा आपका final result. तो माय डियर फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप लोग यहाँ पे देख लेंगे, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कि इंटरव्यू के रिगार्डिंग यहाँ पे क्या कहा गया है, इंटरव्यू आपका कब से होने वाला है, ठीक है। और फाइनल पॉइंट तो यही बचता है ना, सत्रह मार्च, मार्च दो हज़ार बाईस से लेकर के चौबीस मार्च दो हज़ार बाईस तक आपको फॉर्म फिल करने का एक मौका दिया जाने वाला है, ठीक है। और ये शाम को छः बजे तक ही आप फिल कर पाएंगे फॉर्म। तो ये, ये बात मेंशन रखना है। D, D A F form second आपको फॉर्म फिल करने का मौका है, 17 मार्च से शुरू हुआ है जो आपकी 24 मार्च तक चलने वाला है। तो ये आपको मेन पॉइंट, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो, जिसको आपको याद रखना है, ठीक है। और क्या मेंशन किया गया यहाँ पे, date of personality test interview के रिगार्डिंग यहाँ पे क्या कहा गया है, तो प्रीवियस जैसा कि यूपीएससी ने रिलीज़ किया था उस पर कहा, पहले ही मेंशन किया गया था कि फर्स्ट ऑफ वीक अप्रैल से शुरू होने वाला है ये चीज़ें। तो यहाँ पे कहीं मेंशन हुआ है या नहीं हुआ है, मेरी आंखें ढूंढ पा रही है या नहीं ढूंढ पा रही है, तो मेरी आंखें नहीं ढूंढ पाई है यहाँ पे। तो फर्स्ट ऑफ वीक में होना है अप्रैल में, ठीक है। और यहाँ पे marksheet all candidate will be uploaded on the commission website within the 15 from the date of the publish, मतलब फाइनल एग्जामिनेशन रिजल्ट जैसे आएगा उसके 15 दिन के अंदर में आप लोगों का मार्कशीट वगैरह वो आ जाएगा, ठीक है। तो बस यही है, और क्या मुद्दा है इसमें, तो हमने रिजल्ट के ऊपर बात कर लिया है, इंटरव्यू के ऊपर बात कर लिया है, आपका डी ए एफ फॉर्म कब से फिल होने वाला है इसके ऊपर बात कर लिया है, और अब इसमें क्या बातें बच गई है अब वो मैं देख लेता हूँ। तो फाइनली एवरीवन, हमने लग रहा है कि हमने सारी बातें यहाँ पे कर ली है और इसके अलावा कोई बातें अभी करने के लिए नहीं है। तो बस अभी आप रिजल्ट चेक कीजिए एंड वंस अगेन, ठीक है, बेस्ट ऑफ लक। और वीडियो अच्छी लगे तो like, rate, review and share करना मत भूलिएगा।